Hello everyone, welcome back to my channel M K glowzone और मैं हूं ममता। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं विंटर में अपनी स्किन का कैसे ध्यान रखें। देखो, विंटर में हमारी जो स्किन होती है वो ठंडी हवाओं की वजह से और वेदर ठंडा होने की वजह से बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है। लेकिन जिनकी ऑलरेडी ड्राई है उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है अपने स्किन की वजह से। तो आज मैं आप लोगों के साथ लेके आई हूँ कुछ ऐसी टिप्स जिनको फॉलो करके आप अपनी स्किन को ड्राई होने से बचा सकती हैं और उसके साथ साथ बहुत अच्छे से अपनी सर्दियाँ इंजॉय कर सकती हैं। तो कौन कौन सी है वो टिप्स, चलिए आगे आप लोगों को वीडियो में बताती हूँ। Let's get started. सबसे पहली मेरी जो टिप है वो यही है कि आपको ज़्यादा गर्म पानी से नहीं नहाना है। देखो, ज़्यादा गर्म पानी जो होता है ना, हम लोगों को क्या लगता है ठंडे ठंडे मौसम में ज़्यादा तेज़ गर्म पानी अगर हम अपने ऊपर डालते हैं ना तो थोड़ा सा रिलीफ मिलता है, अच्छा लगता है, ठंडक कम लगती है, ठीक है। लेकिन अगर हम ज़्यादा तेज़ गर्म पानी अपनी बॉडी पे डालते हैं या फिर अपना फेस वॉश करते हैं उससे, तो क्या होता है कि वो हमारी बॉडी का जो नेचुरल ऑयल है उसको ख़त्म कर देता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, हमेशा गुनगुना पानी से ही नहाना है और सर पर तो आपको गुनगुने से भी कम पानी, हल्का पानी, मतलब एकदम जो आपको लगे बस ठंड ख-, उसका ठंडापन ख़त्म हो गया है बस। ज़्यादा तेज़ गर्म पानी सर पर भी नहीं डालना होता, वरना सर पर भी आप लोग देखते हो कई लोग कहते हैं कि सर्दियों में हमें डैंड्रफ हो जाता है, वो इसीलिए ही हो जाता है क्योंकि ज़्यादा गर-, तेज़ गर्म पानी से हम अपने सर भी धो लेते हैं। तो इसके लिए आपको ज़्यादा तेज़ गर्म पानी कभी भी यूज़ नहीं करना है, ना अपने फेस पे, ना अपने बॉडी पे, ना अपने हेयर्स पे। ओके, सेकंड, सेकंड आपको ये करना है कि आपको अपना फेस वॉश चेंज करना है क्रीम बेस्ड फेस वॉश से। देखो, हम लोग क्या करते हैं, जिस फेस वॉश से हम गर्मियों में नहा रहे हैं उसी फेस वॉश से हम सर्दियों में भी अपने फेस को वॉश कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अकॉर्डिंग टू वेदर जैसे हम कपड़े चेंज करते हैं वैसे ही हमें अपने स्किन प्रोडक्ट भी चेंज करने चाहिए अकॉर्डिंग टू वेदर। ओके, तो आप क्या कर सकते हो कि cream based face wash use कर सकते हो, उनसे क्या होगा, आपकी स्किन मॉइस्चराइज रहेगी। ओके, पूरी ड्राई नहीं होगी। अब थर्ड टिप है पानी। पानी हमारी बॉडी के लिए इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बट हम उसको सबसे ज़्यादा नेग्लेक्ट कर देते हैं। मैं बोलना चाहूँगी पानी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। ओके, तो पानी पीना बिल्कुल भी ना भूलें। पानी की बॉटल हमेशा अपने साथ रखें, पानी का मग हमेशा अपने साथ रखें और पानी थोड़े-थोड़े टाइम में पीते रहें। Because of हम, अ, सर्दियों में पानी नहीं पीते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी अंदर से डिहाइड्रेट होती रहती है। इसके लिए आपको पानी पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अच्छा, कुछ लोगों को आदत होती है हफ्ते में चार पांच बार स्क्रब करने की। वैसे तो हफ्ते में कम से कम दो या तीन बार ही स्क्रब किया जाता है नॉर्मल भी, लेकिन जो लोग ज़्यादा स्क्रब करते हैं या फिर दो या तीन बार भी करते हैं तो सर्दियों में कम से कम हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार आपको करना चाहिए। स्क्रब ज़्यादा यूज़ करने की वजह से क्या होता है, हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं और वो फिर हमारी स्किन को ड्राई करना स्टार्ट कर देते हैं। कम से कम स्क्रब का इस्तेमाल किया जाता है सर्दियों में, और अगर आपको करना भी है तो हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ एक बार आप स्क्रब यूज़ कर सकते हैं। ओके, हफ्ते में कम से कम एक बार पूरी बॉडी की ऑयल से मसाज ज़रूर कीजिए। नहाने से पहले आप अपना पूरी बॉडी को ऑयल से मसाज कीजिए, अपना आधे एक घंटे बाद अपना नहा लो। उससे क्या होगा, आपकी बॉडी कभी भी ड्राई नहीं होगी। स्पेशली ये चीज़ सर्दियों में की जाती है because of body dry हो जाती है इसके लिए। तो आप इसको वैसे गर्मियों में भी कर सकते हैं, इससे आपकी बॉडी सही रहेगी। और uh, कहते हैं ना शाइनिंग, एक कहते हैं ना किसी किसी की बॉडी में अलग ही शाइन होती है, चमक होती है, तो वो हमेशा चमक रहेगी अगर आप इसको हमेशा फॉलो करेंगे। अदरवाइज़ आपको अगर ड्राइनेस के लिए ही करना है तो आप इसको सर्दियों में फॉलो कर सकते हो। पूरी बॉडी पे आप हफ्ते में एक दिन ऑयलिंग करके आप अपना नहाएं। उसके बाद एक और काम आप कर सकते हो, अगर आपको अपनी ड्राई कुछ ज़्यादा ही ड्राई है आपकी स्किन, तो रात को जैसे सोने से पहले आप मॉइस्चराइज़र लगाते थे, लेकिन सर्दियों में आप क्या कर सकते हैं, बादाम का ऑयल लगा सकते हैं। जैसे मेरे पास ये बादाम, रोगन बादाम शीरीन है ना, ये आप लगा सकते हो, इसको आप पी भी सकते हो, लेकिन मैं इसको सिर्फ अपनी बॉडी और अपने फेस पे लगाने के लिए ही यूज़ करती हूँ। मेरी स्किन जो है कॉम्बिनेशन स्किन है, ज़्यादा ड्राई नहीं है, ऑयली टू ड्राई है या ड्राई टू ऑयली जो आप कह सकते हो, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं सर्दियाँ स्टार्ट होते ही एक बॉटल बादाम रोगन शीरीन की ले आती हूँ और वो ही पूरे महीने और पूरा जितनी भी विंटर चलती है, जितने जनवरी तक फरवरी तक, तब तक मैं उसको यूज़ करती हूँ। अब मॉइस्चराइज़र का मॉइस्चराइज़र मिल जाता है, शाइनिंग अलग आ जाती है फेस पे, तो काफ़ी अच्छा और काफ़ी इफ़ेक्टिव मुझे ये लगता है, इसके लिए मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। ओके, सो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं मॉइस्चराइज़र की जगह। Last but not the least, आपको कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो खानी चाहिए, चाहे गर्मियाँ हो चाहे सर्दियाँ हो। सबसे पहला बादाम, दूसरा अखरोट, तीसरा fruits and vegetables. Citrus fruit अभी बहुत ज़्यादा मार्केट में चले होते हैं, जैसे संतरा, मौसमी और अनानास वगैरह, ये सब जो भी खट्टे फल होते हैं आप इनको और ज़्यादा खा सकते हैं इस टाइम पे। तो जिससे क्या होगा कि आपको विटामिन सी फुल मात्रा में मिलेगा, आपको कोई एक्स्ट्रा विटामिन सी की टैबलेट्स लेने की ज़रूरत नहीं होती अपनी स्किन को अच्छा करने के लिए। आप नेचुरली अपनी स्किन को अच्छा कर सकते हैं ये सब चीज़ें खाकर। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो और समझ आया हो। ओके, सो यही था मेरा आज का वीडियो। वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.